लेटस्ट कबरे पाने के लिए सस्क्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस्ट कबरे सबसे पहले पारियों ने बताया कि बहावतेज होने की बजह से नावस्थिर हो गई थी और नदी पर बन रहे एक ब्रिज के पिलर से टकरा कर डूब गई मुख्यमंत्री चंद्र बाबू नायदू ने कहा कि 23 लोगों को बचा लिया गया है जबकि लापता साथ लोगों की तलाश जारी है राश्ट्रे आप दामोचनबल के साथ साथ राजामेंद्र वर्मन और विशाखा पट्टनम से प्रदेश आप दामोचनबल पुलिस और राजस्व विभाग के जवान बचाव अभियान में जुटे हुए है नाव में ज्यादा तक छात्र सवार थे और यह पसुभुलंका से सलादिवारी पलेम जा रही थी